हम मिक्स मेथड रिसर्च डिज़ाइंस में अपने अगले डिज़ाइन की तरफ मूव करते हैं जिसका नाम एक्सप्लोरेटरी सीक्वेंशियल मेथड है। इससे पिछले मॉड्यूल में हमने एक्सप्लेनेटरी सीक्वेंशियल मेथड जो था उस पर बात की थी और वो आपको याद दहानी के लिए मैं अर्ज़ करूँ कि वो था qualitative, quantitative followed by qualitative. अब एक्सप्लोरेटरी के नाम से जाहिर होता है कि एक्सप्लोर करना है जी। अभी एक्सप्लोरेटरी डिज़ाइंस में जो सीक्वेंस इस्तेमाल होता है वो है qualitative phase followed by quantitative phase, यानी उस पिछले का एक्सप्लेनेटरी का ये रिवर्स है। इसमें पहले क्वाल फिर quant, qualitative and then quantitative part. अच्छा, इसके अगर आप इस सीक्वेंस पे गौर कर लेना तो इसी से समझ आती है कि हम अमूमन ऐसे रिसर्च टॉपिक्स जिनको अभी एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है, जिनके बारे में हम थ्योरीज नहीं बनाई हुई अभी हमने, या कॉजेशंस अभी हमें समझ नहीं आई हुई, और हम पहले उसको समझना चाहते हैं, यानी इंडक्टिव है इसकी नेचर, पहले समझना चाहेंगे और समझने के बाद फिर जनरलाइजेबिलिटी के लिए उसको लार्जर स्केल पे क्वांटिटेटिव मेथड्स के ज़रिए से फर्दर हम अंडरस्टैंड करना चाहेंगे या जनरलाइज करना चाहेंगे। तो ऐसे तमाम रिसर्च क्वेश्चंस जिनमें आप इंडक्टिव पार्ट पहले यानी क्वालिटेटिव पार्ट पहले करना चाहते हैं और उसके नताइज पे बेस करते हुए फिर आप उसको क्वांटिटेटिवली अंडरस्टैंड करना चाहें या उसको एक्सप्लोर करना चाहें, तो हम कहते हैं कि ये एक्सप्लोरेटरी सीक्वेंशियल डिज़ाइन है। सीक्वेंस इसका क्वाल और क्वांट है, ये इसका सीक्वेंस है, पहले क्वालिटेटिव फिर क्वांटिटेटिव। अगर हम इसको फेजेस में चलें तो पहला फेज फिर इसका क्वालिटेटिव फेज हुआ। क्वालिटेटिव फेज में हम क्या करेंगे, हम किसी भी फिनोमेना को इंडक्टिवली स्टडी करते हुए उसकी ग्राउंड लेवल इंफॉर्मेशन इकट्ठी करेंगे, मुख्तलिफ़ कम्युनिटीज़ में, मुख्तलिफ़ सोसाइटीज़ में, मुख्तलिफ़ ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स के साथ, मुख्तलिफ़ स्ट्रेटा ऑफ जो आपकी सोसाइटी है उसमें से, और उस इंफॉर्मेशन के ज़रिए से फिर हमें ये हेल्प मिलती है कि हम उस फिनोमेना की नेचर को एक्सप्लोर कर सकें, उसकी नेचर को अंडरस्टैंड कर सकें और उससे आए हुए डाटे को फिर हम कैटेगराइज कर लेते हैं कोडिंग से, थीम्स में, थीम से सब थीम्स में, और फिर उसके पैटर्न्स को आइडेंटिफाई कर लेते हैं जो हमें ये समझने में मदद देते हैं कि किसी फिनोमेना के होने के पीछे कॉजेशंस क्या है।
जब ये बात हमें समझ आ जाती है तो इसकी फाइंडिंग्स को सामने रखते हुए फिर हम इसको अपने क्वेश्चंस के साथ इंटीग्रेट करते हैं। जिन चीज़ों को स्टडी करना चाह रहे थे उन उस क्वेश्चंस के कितने आंसर्स हमें, किस हद तक तशफ़ी आंसर्स हमें इसमें से मिले, उनको हम इकट्ठा कर लेते हैं जी, और उसको सामने रखते हुए फिर हम इसकी अगली फेज़ पे चले जाते हैं कि अब जो बातें मुझे इसमें से मैंने इन्फर कर ली, अब मैं इनको जनरलाइजेशन की तरफ ले जाना चाहता हूँ और एक लार्जर सैंपल से उसका डाटा इकट्ठा करना चाहता हूँ ताकि देख सकूँ कि ये एक रिप्रेजेंटेटिव सैंपल पे होल्ड करती हैं या नहीं करती हैं। सो सेकेंड फेज़ में बेसिकली आप लार्जर डाटा कलेक्शन में क्वांटिटेटिव मेथड्स के इस्तेमाल के ज़रिए से चले जाते हैं। उसमें आप अमूमन सर्वे कर सकते हैं, एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, आप उसके अंदर कोई क्वेश्चनर डिस्ट्रीब्यूट करके लार्जर स्केल पे डाटा कलेक्ट कर सकते हैं, कोई कोरिलेशनल स्टडी कर सकते हैं, कोई कॉजल कंपैरेटिव स्टडी कर सकते हैं। आप फिर इनकी तरफ चले जाते हैं और ऑब्वियसली जब इनमें से कोई भी आप ऑप्ट करते हैं तो उसके एनालिसिस के तरीके भी फिर वही होंगे जो क्वांटिटेटिव रिसर्च के होते हैं, और जनरलाइजेशन इसका अल्टीमेट गोल होगा, अल्टीमेट एंड होगा। अब आपने पहले स्टेज की फाइंडिंग्स को जनरलाइजेशन की तरफ जाने के लिए लार्जर सैंपल पे क्वांटिटेटिव मेथड्स के ज़रिए से इस्तेमाल किया। अब आपके पास जो इसके रिज़ल्ट्स आएंगे, आप उसकी जनरलाइजेबिलिटी को अपने पहले कंपोनेंट यानी क्वालिटेटिव कंपोनेंट के साथ आए हुए रिजल्ट्स के साथ कंपेयर, कंट्रास्ट, सिंथेसाइज करते हैं और उसके नतीजे में एक कंक्लूसिव फाइंडिंग्स पे आप पहुंचते हैं। इस प्रोसेस ऑफ इंटीग्रेशन के ज़रिए से आप दोनों स्टेज की फाइंडिंग्स को इस्तेमाल करते हुए कन्वर्जेंस और डाइवर्जेंस के पॉइंट्स आइडेंटिफाई करते हैं, उनको अपनी रिपोर्ट में एक्सप्लेन करते हैं फॉर योर रीडर, और इन कनेक्शंस का आइडेंटिफाई करना और एक्सप्लेन करना ही आपकी इस रिसर्च की स्ट्रेंथ है। इसकी स्ट्रेंथ यानी दूसरे लफ्ज़ों में कह लें कि inductive followed by deductive leading towards generalizability, और फिर इन तीनों चीज़ों के सीक्वेंस से ड्रॉ की हुई इंफॉर्मेशन को आप लोगों के सामने रिपोर्ट की शक्ल में पेश करते हैं।